Assalamualaikum students इन questions के अंदर हमने x की value find करनी है लेकिन हमने calculating utility और calculator को use नहीं करना हमने logarithms को use करना है या exponential अगर हो तो उसको use करना है सबसे पहले है 3 to the power x is equal to 2 अब दे कि हमें x चाहिए तो x अगर हम log की property apply करें that means कि अगर हम डोनों साइड पे natural log लें तो हमारे पास x जा है वो नीचे as a coefficient आ जाएगा यंकि log की property है कि अगर आपके पास log of x to the power बनकि log of any number to the power कोई भी दूसरा number हो तो हम उसको लिख सकते हैं वही power as a coefficient multiply हो जाती है तो अगर इस तरह की चीज़ गवन हम उसको इस तरह लिख सकते हैं और इस तरह की चीज़ गवन हम इसको इस फ़र में लिख सकते हैं अब हमें क्या गयों है नेचरल लॉग of 3 to the power x तो इसको हम लिख सकते हैं x into नेचरल लॉग of 3 and that is नेचरल लॉग of 2 अब आकर हम दोनों साइट पे नेचरल लॉग of 3 से multiply कर दें तो left side पे हमारे पास x रह जाएगा और right side पे हमारे पास आजाएगा नेचरल लॉग of 2 divided by नेचरल लॉग of 3 अब हम calculator से इसकी value निकाल सकते हैं या इसको ऐसे भी रहने दे सकते हैं question number 25 is 5 power minus 2x is equal to 3 अब हमें क्या करना है minus 2x को नीचे लेकर आना है तो हम दोनों side पे नेचरल लॉग ले लेते हैं 5 power minus 2x और नेचरल लॉग of 3 again वही property नेचरल लॉग की के power क्या है is a coefficient multiply हो जाएगा और ये नेचरल लॉग of 3 है अगर हम दोनों side पे minus 2 नेचरल लॉग of 5 से डिवाइड कर दे हमारे पास यहां से क्या रह जाएगा सिरफ x रह जाएगा तो हम इसको लिख सकते है minus 1 or 2 नेचरल लॉग of t 3 और नेचरल लॉग of 5 अब इसको calculate कर सकते हैं और इसको as it is भी रहने दे सकते हैं अगरुन ने decimal में पूचा वा ताब इसको calculate कर दे calculator से question number 26 is 3 e to the power minus 2x is equal to 5 अब मैं यह भी चीज़ पता है कि नेचरल लॉग और exponential क्या है एक दूसरे के inverse हैं इसको एक दूसरे को cancel out कर देता है या दूसरे कर देता है या दूनों इसको oh 5, 4, 3 अब दोनों साइट पर natural log ले ले लेते हैं यह हमारे पास आदेगा natural log of 5 by 3 आप ने कहा था कि exponential और natural log देख देखे किया है inverse है तो the cancels out और आप इसको calculate कर दोनों साइट पर अगर minus 2 से divide कर दे तो आजाएगा minus आप इसको calculate कर सकते हैं या इसको आजेखे दिराने दे सकते हैं question number 28 e to the power x power minus 2x e to the power x minus 2x e to the power x is equal to 0 इसका असान तरीका क्या है अगर हम लेकिं e to the power x देखे वो common है तो यहां क्या बच जाएगा that means कि या तो e to the power x जाएव वो equals to 0 है या this thing equals to 0 अब e to the power x कभी 0 हो नहीं सकता तो मारे पास एक यह option बचिए है वो ही है minus 2x is equal to minus 1 अगर मैं minus 1 को दूसरे जाट पे ले जाओ और अगर minus 2 से divide कर दे तो minus 1 minus 2 x की बचिए जाएगी 1 more 2 इसी तरह यह question number 29 है वो भी similar ही है वा सरफ power e के जाएवो थोड़ी सी change जाएगी वो minus x e to the power minus x plus 2 e to the power minus x plus 2 e to the power minus x equals to 0 अब इसमें e to the power minus x common है अब इसका मतलब है कि या तो यह equals to 0 है या x plus 2 equals to 0 अब e power minus x again cannot be 0 इसमें से हमारे पास प्यादी प्यादी जाएगी question number 30 में हमने x की value ही find करनी है लेकिन इसमें हमने करना क्या है कि हमने इसको substitution से solve करना है अब इसका मतलब होगा इसका मतलब होगा सोब इस तरब नहीं करना है इसलिए हम substitution जेकर करने substitution जेकर हम कहें कि u is equal to minus x यह क्यादी जेकर कर दे हम हमारे पास आजाएगा e power minus 2x. अब यह values हम replace कर देते हैं इस equation का उदर. e power minus 2 क्या है? u square का equal है. minus 3 e power minus x. इसका equal है. वो u का equal है. और वो minus 2 का equal है. अगर हम minus 2 को left side पर लिया है तो यह बन दाएगा. plus or is equal to 0. अब दो तरीकों साफ इसको solve का सकते हैं. characterize करके यह quadratic formula से. quadratic formula आपके पास किया होगा. minus b plus minus b square minus 4ac divided by 2a. जहां आपके पास b की value है minus 3, c की value है 2, और a की value है 1. और आपने factorize करना है. factorization में क्या करते हैं? first and last को multiply कर देते हैं. that means 2u square. अब हमने इसके factors निकालने हैं. इसका factor है u times 2u. 2u times u. ठीक है? या फिर, दोनों के साफ माइनस भी आ सकता है. minus u times minus 2u और minus 2u times minus u. तकरीबने सारे एक जैसे ही हैं. अब, अगर मैं इनको multiply कर देता हूं, मेरे पास ये value आती है, पर इनके addition से मेरे पास minus 3u आना चाहिए. तो, ये, या ये, ये दोनों क्या हैं? सेम ही है, सरफ places switch टें, इनकी. अगर मैं ये value इसमें, तो इनको अगर मैं multiply कर दूँ, तो मेरे पास ये आता है, और अगर मैं इनको add कर दूँ, तो मेरे पास minus 3u आता है. इसलिए हम split कर देते हैं. minus 3u को हम लिख सकते हैं, minus u, minus 2u, और plus 2 is equal to 0. अब इसमें u common है, तो यहां से u minus 1 आ जाएगा, और इसमें minus 2 अगर हमने, यहां से जाएगा u, minus 1 is equal to 0. u minus 1 दोनों में common है, इसमें भी और इसमें भी, यहां u बच जाएगा, और यहां minus 2, that means कि u minus 1 is equal to 0, u minus 2 is equal to 0, तो u 1 के इकल आ गया, और u 2 के इकल आ जाएगा. अब back substitution करते हैं, u को हमने का कवर, e to the power minus x is equal to u, इसी तरह, e power minus x is equal to, अब दोनों साथ के natural log लें, 1, इसी तरह, यहां पर भी अगर हम natural log लें, यहां के natural log लें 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 लें, इस cancel out minus x is equal to, natural log of 1 is equal to 0, that means कि x is equal to 0, एक यह वीडियो हो गई, दोसरी हमने यहां से निकालनी है, यह cancel out होते हैं, तो minus x is equal to, natural log of 2, minus से multiply कर दें तो, minus natural log of 2, 1,2,x कि विरी जें लें लें मैं साल next झाल झाल